Hello guys and welcome back to the FooTalks. So we are back after 24 or 25 days और मैं चाह रहा था कि एक छोटी सी ब्रेक ली जाए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो छोटी सी ब्रेक जो थी वो बहुत बड़ी ब्रेक बन गई। इसके बीच काफ़ी इंटरेस्टिंग गेम्स हमें देखने को मिले। Real Madrid beat Atletico Madrid और उसके बाद Real Madrid thrashed FC Barcelona. But हम उस पर डिस्कस नहीं करेंगे, आज हम बात करेंगे Jose Mourinho के ऊपर, क्योंकि Jose Mourinho has been sacked by AS Roma. I think that's very harsh to be honest, क्योंकि अगर आप AS Roma की टीम को देखें तो AS Roma की एक एवरेज टीम थी और एक एवरेज टीम को back to back European finals खिलाना इज़ अ बिग अचीवमेंट। सबसे पहले उन्होंने कॉन्फ्रेंस लीग जिताई, उसके बाद उन्होंने यूरोपा लीग का जो फाइनल था सेविया के अगेंस्ट वो खिलाया। तो हम दोनों के पर्सपेक्टिव से जानने की कोशिश करेंगे, दोनों के पर्सपेक्टिव से डिस्कस करेंगे, Jose Mourinho के पर्सपेक्टिव से भी देखेंगे AS Roma को और हम AS Roma के पर्सपेक्टिव से भी देखेंगे कि एटलीस्ट वो क्या सोच रहे थे Jose Mourinho को सैक करने के टाइम पे। तो सबसे पहले अगर हम AS Roma के पर्सपेक्टिव से देखें तो I think AS Roma ये सोच रही थी कि वो नाइन्थ प्लेस पे है इस वक्त seriaa में, एंड we all know कि every every team wants to play in the Champions League. लेकिन यहाँ पे AS Roma को एक बात समझनी पड़ेगी और वो ये कि अगर आपने चैम्पियंस लीग में खेलना है, अगर आपने चैम्पियंस लीग फुटबॉल खेलनी है तो you have to spend big. अगर आप स्पेंड नहीं कर सकते तो देयर इज़ नो वे कि आप चैम्पियंस लीग खेलेंगे। अगर आप कॉम्पिटिटिव लीग्स की इस वक्त बात कर रहे हैं तो मेरे ख्याल से Premier League hands down the best league in the world. अगर उसके बाद कोई लीग आती है कंपटीशन में तो वो इस वक्त seriaa ही चल रही है। seriaa में छः से सात आठ टीमें जो है वो टॉप फोर के लिए फाइट कर रही हैं। अभी भी AS Roma के पास, अभी भी AS Roma कोई इतना पीछे नहीं थी, AS Roma पाँच पॉइंट से पीछे है टॉप फोर की पोजीशन से। हाँ, अगर आप रीसेंट फॉर्म की बात करें AS Roma की तो वो मैं मानता हूँ कि रीसेंट फॉर्म इतनी अच्छी नहीं है। रिसेंटली वो कोपा इटालिया में भी आ रहे हैं, उसके बाद भी इतना कोई अच्छा रन नहीं जा रहा चार पाँच गेम से। बट स्टिल मैं कहूँगा कि मेरे लिए एज अ शॉकिंग था ये डिसीजन AS Roma की जानिब से कि Jose Mourinho को आप सैक करके आप एक ऐसे मैनेजर को लेके आ रहे हैं जिसको इतना कोई खास एक्सपीरियंस भी नहीं है यूरोप में। और मुझे नहीं पता कि AS Roma Jose Mourinho से क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे या ये जो नया मैनेजर वो लेके आए उससे वो क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो क्या कर देंगे, या AS Roma Jose Mourinho से पहले क्या एक्सपेक्ट कर रही थी लीग में या क्या कर रही थी लीग में, वो भी हम सबके सामने है। I think जब Jose Mourinho आए थे AS Roma में, हम में से कोई भी शायद ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हो और शायद AS Roma के फैंस भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हो कि डिबाला लुकाकू जैसे प्लेयर्स AS ROMA के लिए खेलेंगे। तो Jose Mourinho ने डिबाला और लुकाकू जैसे प्लेयर्स को अट्रैक्ट किया। AS ROMA ने तेरह चौदह साल के बाद एक ट्रॉफी जीती और उसके बाद वो यूरोपा लीग का फाइनल खेले। अनफॉर्चुनेटली वो सिविया से वो गेम हार गए, बट स्टिल अगर आप AS ROMA का देखें तो उन्होंने टोटल दो सीजन में 20 मिलियन स्पेंड किए, 67 मिलियन वो प्रॉफिट में गया। तो अगर आप AS ROMA की दो साल की स्पेंडिंग्स देखें तो वो टोटल 20 मिलियन उन्होंने स्पेंड किए दो साल में, 67 मिलियन उन्होंने प्रॉफिट बनाया, जो सेल से जो पैसा जनरेट हुआ, जो प्लेयर्स फ्री से आ रहे थे या इस तरीके के प्लेयर्स AS ROMA ने दो साल में साइन किए और मोस्टली उनको अट्रैक्ट किया था Jose Mourinho ने। और अभी भी अगर आप देखें तो चैंपियन लीग की क्वालिफिकेशन कोई इतनी इम्पॉसिबल सी बात नहीं है। अगर आप देखें तो पाँच पॉइंट इस वक्त AS ROMA पीछे है चैंपियन लीग क्वालिफिकेशन से। अब Jose Mourinho के सैक होने के बाद दो ओपिनियंस निकल के सामने आ रही है। एक ओपिनियन उन फैंस की है जो कह रहे हैं कि Jose Mourinho जो है वो फिनिश है, और एक ओपिनियन उन फैंस की है जिनको पता है कि Jose Mourinho ने किन सर्कमस्टांसेस में काम किया है। और ये वो सेम फैंस ही थे जो कि कार्लो एंजेलोटी के टाइम पे भी कह रहे थे जब वो एवर्टन में थे कि कार्लो एंजेलोटी इज़ फिनिश, लेकिन कार्लो एंजेलोटी एवर्टन से जब रियल मैड्रिड आए तो उन्होंने चैंपियंस लीग, ला लीगा समेत हर वो ट्रॉफी जीत के उनके मुंह पे तमाचा मारा। But what next for Jose Mourinho? अगर इस वक्त हम देखें तो Jose Mourinho के पास क्या ऑप्शंस बच जाती हैं? I think Jose Mourinho को अब ऐसी टीम्स प्रेफर करनी चाहिए जो कि उनको फाइनेंशियल फ्रीडम दे सके, जो कि वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उनके वो टीम उनको फाइनेंशियल फ्रीडम दे। मैं पेप गार्डियोला का एक इंटरव्यू देख रहा था रियो फर्डिनेंड के साथ, और रियो फर्डिनेंड उनसे पूछ रहे थे कि आ, आप हर साल जो है वो स्क्वाड शेक क्यों करते रहते हैं आप। उस पर पेप गार्डियोला ने रियो फर्डिनेंड को एक जवाब दिया था कि जब आप सर एलेक्स के अंडर खेलते थे क्या आपको हर साल एक ही स्क्वाड मिलती थी? तो उन्होंने कहा कि नहीं, हमें डिफरेंट स्क्वाड्स मिलती थी। तो पेप गार्डियोला ने कहा एग्जैक्टली, उन्होंने कहा कि you have to shake. और जैसा कि हमने देखा भी पेप गार्डियोला को अगर आप मैन सिटी में देखें तो उनको फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस है। I think Jose Mourinho को भी ऐसी जॉब्स ढूंढनी पड़ेंगी जहाँ पे उनको फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस मिले, जहाँ पे उनको ऑनर्स की तरफ से बैकिंग मिले। अब अगर आप चॉइसेस की बात करें कि क्या चॉइसेस है Jose Mourinho के पास, तो मेरे ख्याल से Jose Mourinho के पास इस वक्त दो ऑप्शंस है। पहली जो ऑप्शन है उनके पास वो है न्यूकास्टल। तो अगर आप न्यूकास्टल को देखें तो बेशक उनके पास इंजरीज है, उसके बावजूद भी एक कॉम्पिटिटिव फुटबॉल खेल रही है मैन सिटी के अगेंस्ट, लिवरपूल के अगेंस्ट। बट मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं न्यूकास्टल मैनेजमेंट को ये चीज़ रियलाइज़ होगी कि ठीक है, एडी हाउ को जो हमने जॉब दी वो उसने उससे बढ़ के करके हमें दिखाया। कोई उसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि वो इस तरीके से टीम को लड़ाएगा और टॉप फोर में टीम को फिनिश करवाएगा।
लेकिन कहीं ना कहीं वो ये सोच रहे होंगे कि Eddie Howe is he the man to lead them to the titles, या एक ऐसे मैनेजर के लिए जाना चाहिए जो कि उनको टाइटल जिता सके। तो I think Jose Mourinho will be a perfect fit for Newcastle, क्योंकि न्यू न्यूकासल के पास फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस है और Jose Mourinho एक ऐसे मैनेजर है जो कि जानते हैं कि टाइटल्स के लिए किस तरीके से चैलेंज करे जाता है। चाहे वो आप इस वक्त AS ROMA में देखें जिस तरीके से उन्होंने टाइटल्स जो है उन, जो AS ROMA को जीता है, टीम में एक पैशन जो था AS ROMA में जो मैं नज़र नहीं आ रहा था काफ़ी सालों से, वो पैशन को लेके आए। तो I think Newcastle would be a very good option for Jose Mourinho. और दूसरी ऑप्शन जो Jose Mourinho के पास है वो है इस वक्त चेल्सी। अब तो आप सबको पता है कि Chelsea is struggling in the Premier League, मेरे ख्याल से वो नाइन्थ प्लेस में है इस वक्त प्रीमियर लीग में। And I been hearing a lot from the Chelsea supporters के Jose Mourinho को वापस लेके आना चाहिए। लेकिन यहाँ पे डिपेंड करता है टॉड बॉली के ऊपर, क्योंकि टॉड बॉली का आप सबको पता है कि सबसे पहले जब वो आए थे तो वो नेगल्समैन में इंटरेस्टेड थे। नेगल्समैन से जब उनके टॉक्स के राउंड चले थे, लेकिन आप सबको पता है कि नेगल्समैन एक ईगोइस्टिक बंदे हैं, वो चाहते हैं कि पावर्स उनको दिए जाए, जिसकी वजह से वो फिर पोचेटिनो के लिए गए थे, नोइंग के पोचेटिनो जो है वो उनको इतना चैलेंज नहीं करेंगे, उनकी जो ट्रांसफ़र पॉलिसीज़ होंगी उन ट्रांसफ़र पॉलिसीज़ में वो ज़्यादा कुछ नहीं बोलेंगे। लेकिन अगर टॉड बोली चेल्सी जो है वो Jose Mourinho के लिए जाती है तो हमें पता है कि किस तरीके के ईगोइस्टिक मैनेजर है Jose Mourinho. And Jose Mourinho को एक सर्टन एक, एक बजट चाहिए होता है, अपना एक पावर चाहिए होती है। बहरहाल ये तो वक्त ही बताएगा कि Jose Mourinho की नेक्स्ट डेस्टिनेशन क्या होती है और Jose Mourinho किस क्लब में जाते हैं। But I would love to see him back in the Premier League और प्रीमियर लीग में आए वो वापस डोमिनेट करें और उनको एक फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस मिले जैसे कि बड़े मैनेजर्स को मिलती है। बाकी do let me know your thoughts, what do you guys think. आपके मुताबिक is it a good decision to sack Jose Mourinho, या आपको भी मेरी तरह लगता है कि मतलब AS ROMA के जो ऑनर्स हैं उन्होंने कुछ जल्दी कर दी? Do let me know in the comment section. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अंटिल नेक्स्ट टाइम, पीस।